सवाल समर्पण पर, सवाल व्यक्तित्व पर, सवाल संघर्ष पर, सिर्फ सीधा सवाल पर।
नमस्कार, SEN24 में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं SEN24 के खास कार्यक्रम सीधा सवाल। सीधा सवाल में हम उन शख्सियतों से आपको रूबरू कराएंगे जिन्होंने अपनी मंजिल पाने के लिए बहुत संघर्ष किए हैं। संघर्ष के रास्ते निश्चय ही बड़े लंबे होते हैं, लेकिन इसमें सबसे बड़ी जरूरत होती है धैर्य और संयम की। और यही कारण है कि आज संयम के कारण एक ऐसे युवा सारंगढ़ विधानसभा में अपना नाम बना चुके हैं जिन्हें सारंगढ़ विधानसभा क्षेत्र की जनता काफी पसंद कर रही है। हम आपको उस युवा से रूबरू कराएंगे, लेकिन उससे पहले उनकी जीवनी पर एक छोटी सी ये वीडियो देखिए।
सारंगढ़ के कांग्रेस युवा नेता बिनोद भारद्वाज का नाम इन दिनों चर्चा में है। कांग्रेस में युवा वर्ग से टिकट को लेकर इनका नाम पहले पायदान पर चल रहा है। छोटी सी पान दुकान और बेकरी से अपने जीवन की शुरुआत करने वाले बिनोद भारद्वाज सारंगढ़ विधानसभा में किसी पहचान के मोहताज नहीं है। इसकी वजह यह है इनके पीछे चलने वाली युवाओं की एक बड़ी फौज। किसी भी नेता या मंत्री का कार्यक्रम हो या किसी मामले को लेकर आंदोलन हो, युवाओं की भीड़ का नेतृत्वकर्ता बनते हैं बिनोद भारद्वाज। वर्तमान में यदि इन्हें उम्मीदवारी दी जाती है तो इनका क्या मुद्दा रहेगा और क्या मुख्य बातें रहेंगी और किस तरह से ये अपनी बात जनताओं के बीच रख पाएंगे, आप जानेंगे सिर्फ सीधा सवाल पर।
सीधा सवाल में मौजूद है हमारे साथ कांग्रेस के युवा नेता बिनोद भारद्वाज जी। आपका बहुत स्वागत है सीधा सवाल में। सबसे पहले हम आपकी जीवनी के बारे में जानना चाहेंगे कि आप इंटरेस्ट कैसे आए कि मेरे को राजनीति में ही आना है।
धन्यवाद मुकेश जी, आपको नमस्कार और सभी दर्शकों को, सभी हमारे मतदाताओं को नमस्कार, हमारे जनताओं को नमस्कार।
नमस्कार।
और सबसे पहले आपने शुरुआत राजनीति से कर दी और मैं बताना चाहूँ छात्र जीवन से ही मैं राजनीति में रहा हूँ, क्योंकि क्लास कैप्टन से ही राजनीति का दौर शायद मेरी ज़िंदगी में आ गई। और साथ ही मैं कहना चाहूँगा कि टेंथ तक के जो एग्ज़ाम है वो मैंने झारखंड में दिया, झारखंड बिहार। तत्कालिक समय जब मैं टेंथ में था तो बिहार था, जब एग्ज़ाम दिया तो उस समय झारखंड हो गया। लेकिन उसके बाद ग्यारहवीं कक्षा से मैं यहाँ छत्तीसगढ़ आ गया और साथ ही छत्तीसगढ़ आने के बाद मैंने सन 2002 में एन एस यू आई पैनल से चुनाव लड़ करके जीत हासिल की और राजनीति में तब से पहला पड़ाव, मेरा जीवन का पहला पड़ाव 2002 रहा है। तब से निरंतर मैं राजनीति में आज कार्य कर रहा हूँ।
देखा जाता है कि जो छात्र जब नेता बनते हैं, जैसे कि आपने बताया एनएसयूआई में थे, तो उस समय का संघर्ष किस तरह का संघर्ष था? क्योंकि आज की राजनीति आप देख रहे हैं, छात्र संघ के नेता भीड़ इकट्ठा करते हैं, उग्र होते हैं, लेकिन उस समय की बात करें जब आप 2003 2002 की बात कर रहे हैं, तो उस समय की जो आपकी छात्र संघ की कार्य थे और उस समय का जो संघर्ष था वो किस तरह का रहा?
मुकेश जी, मैं बताना चाहूँगा कि उस समय छात्र संघ चुनाव हुआ करते थे और छात्र संघ के चुनाव को आप जानते हैं कि छात्र संघ के चुनाव कैसे होते हैं। जैसे पंचायतों में चुनाव होती है, उससे ज़्यादा टफ मुझे लगता है कि राजनीति में सबसे बड़ा पड़ाव हमारा राजनीतिक जीवन में जो रहता है वो छात्र संगठन को लेकर के रहता है। क्योंकि आप देखेंगे पहले स्कूलों में चुनाव हुआ करती थी, उसके बाद कॉलेजों में चुनाव हुआ करती थी, तो जो संघर्ष जो रहा और जो राजनीति का जो पहला पड़ाव मेरा रहा वो बहुत ही अचंभित करने वाला और बहुत ही आ, मुझे कहना चाहिए कि मेरे जीवन में एक नया पड़ाव लेकर के आया, क्योंकि उस संघर्ष को मैं शुरू से ही अचीव जो किया हूँ, आज मेरी ज़िंदगी में जो संघर्ष है वो संघर्ष का दौर चालू है आज भी।
जब आपने राजनीति में प्रवेश किया, उस समय की सोच और अभी की सोच क्या है क्षेत्र की जनता के प्रति आपकी?
देखिए, सबसे पहले तो हम राजनीति में आते ही हैं तो हमारा काम अपने घर के लिए नहीं रह जाता है, हम सोशल वर्कर रह जाते हैं और जनताओं के हित के बारे में सोचते हैं। और मैंने अपने राजनीतिक जीवन में अपने परिवार में ये कह दिया है कि मैं एक राजनीतिक व्यक्ति होने के नाते मेरा परिवार पूरा जनता जनार्दन है और मैं जनता के सेवा में अपने जीवन को समर्पित करना चाहता हूँ।
निश्चय ही आपका संघर्ष बहुत बड़ा रहा है इस क्षेत्र में। आ, आपकी जो धर्म पत्नी है वो जिला पंचायत की सदस्य सदस्य हैं अभी।
जी।
हमने देखा है, कई कार्यक्रमों में देखा है, निश्चय आप 2003 से कार्य करते आ रहे हैं, संघर्ष करते आ रहे हैं, कई कार्यक्रमों में हमने देखा है वहाँ पर आपको मंच नहीं दिया जाता है। तो उस समय जहाँ मंच नहीं दिया जाता उस समय क्या आपके मन में क्या ख्याल आता है कि राजनीति में आना मेरा बेकार गया या फिर इस तरह चलते रहता है इसमें?
नहीं नहीं, देखिए मुकेश जी, इन बातों को आप अगर बात कर रहे हैं, अगर मंच नहीं दिया जाता है तो वहाँ मंच किन लोगों को नहीं दिया जाता है जो संघर्ष के आदी हैं या आगे बढ़ सकते हैं, ऐसे लोगों को मंच प्रदान नहीं किया तो वहाँ हमें खुशी होती है कि हम इस काबिल हैं कि हमें यहाँ मंच नहीं दिया जा रहा है।
जी।
तो ये हमारी अच्छी पड़ाव है कि हमारी ज़िंदगी में हमको आगे बढ़ना है और आज हम इस काबिल हैं कि लोग हमें भी आज मंच नहीं दे रहे हैं, तो ये मंच नहीं देना ये दर्शाता है कि हम कहीं ना कहीं आगे बढ़ रहे हैं।
चलिए, आपने कहा कि संघर्षों के बीच में टांग खींचा जाता है, तो अभी जो कांग्रेस के दावेदारों की जो लिस्ट है उसमें सबसे टॉप में युवा, जैसे मान लीजिए पुरुष उम्मीदवारों के रूप में देखते हैं तो आपका नाम चल रहा है, तो आपको नहीं लगता टांग खींचने वाले कांग्रेस में बहुत होंगे?
नहीं, ये राजनीति में हमारे कांग्रेस की बात नहीं है, कांग्रेस की बात नहीं करना चाहिए या किसी भी चीज़ के लिए। टांग खींचने की बात है तो लगा रहता है टांग खींचा खींची, लेकिन मुझे नहीं लगता कि लोग बाग अगर हम आगे बढ़ रहे हैं, कहीं भी संघर्ष कर रहे हैं, अगर लोग टांग खींचते हैं तो वो भी संघर्ष का एक पड़ाव है और मैं संघर्ष में उनको मैं ज़्यादा तवज्जो नहीं देता और लोग टांग खींचे ये मेरे लिए एक अचीवमेंट की बात है।
चलिए, एक छोटा सा कड़वा सवाल है। कुछ दिन कुछ लोग हैं, हम नाम ले, लेना नहीं चाहेंगे, कहा जाता है कि आप पूर्व जो विधायक रहे हैं पद्मा घनश्याम मनहर, उनके हस्बैंड है घनश्याम मनहर, आप उनके नीचे काम करने वाले कार्यकर्ता हैं, आज इतना कैसे बढ़ गए? ये आपके ही जो कांग्रेस पार्टी के अंदर में है, अंदरूनी जो भी चल रही है, ये कैसे आगे बढ़ गया, ये किस्सा आ रहा है।
नहीं, देख देखिए ये नज़रिया लोगों का अलग है। मेरे राजनीतिक गुरु घनश्याम मनहर जी रहे हैं और वो आज भी मुझे मार्गदर्शन देते हैं। अब राजनीति की बात करेंगे तो किसी न किसी के साथ हमको जुड़ करके काम करना पड़ता है। वो मेरे राजनीतिक गुरु रहे हैं, आज भी मुझे मार्गदर्शन देते हैं। लेकिन जब से जिला पंचायत सदस्य हम लोगों ने हम बन करके आए हैं, मेरी पत्नी धर्म पत्नी बनकर अनिका भारद्वाज बन के आई है, तब से उनके मेरे राजनीतिक क्षेत्र में हस्तक्षेप नहीं रहता है और मैं उनको अच्छा मानता हूँ, क्योंकि मैं जिस रास्ते में चल रहा हूँ, अगर कहीं भटकता हूँ वो मार्गदर्शन देते हैं।
तो आपको नहीं लगता गुरु और चेला के बीच टकराव हो रहा है अंदर में, क्योंकि गुरु ने भी फॉर्म भरा है?
नहीं, देखिए ये प्रतिस्पर्धा नहीं है, ये स्वतंत्रता है, क्योंकि प्रतिस्पर्धा तो हमारा भाजपा के साथ है और अन्य दलों के साथ है और ये स्वतंत्रता है।
जी।
मैंने पिछले बार भी 2018 में आवेदन किया था, दावेदारी की थी और सभी मैं जितने भी हमारे बड़े नेता हैं, हमारे जितने यहाँ ब्लॉक अध्यक्ष हैं, जिला अध्यक्ष हैं, उनका मैं शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मेरा नाम पिछले बार चौथे पायदान पर रखा था एक कार्यकर्ता होने के नाते। लेकिन आज अगर बात की जाए, आप जैसे बोल रहे हैं लोगों का अपरंपार, लोगों का बहुत प्यार हम लोगों को अनिका विनोद भारद्वाज को मिल रहा है, तो यहाँ प्रतिस्पर्धा तो सिर्फ हमारे अन्य दलों से है, अपने पार्टी से नहीं है प्रतिस्पर्धा।
2018 में भी आपने दावेदारी पेश की थी, बट आ, आपका नाम उस समय भी क्या बोलते हैं प्रथम लिस्ट पर जा रहा था। और अभी के जो युवा नेता हैं, कुछ युवा नेता हैं, उसका नाम भी हम नहीं लेंगे, उनका ये कहना है कि जिसको भी टिकट मिले कांग्रेस से, जिसको भी टिकट मिलता है, टिकट मिल जाता है, उसके बाद आसपास के कार्यकर्ता साथ छोड़ देते हैं। मान लीजिए आपके नाम आ गया, आपको कांग्रेस ने सौंप दिया कि भाई आप प्रत्याशी हमारे, आप चुनाव लड़ो, क्या लगता है आपके अगल बगल वाले साथ छोड़ देंगे?
नहीं, ऐसा नहीं है। आ, ये लोगों के बीच अन्य दलों का कहना ये है, लेकिन मैं ये मानता हूँ कि इतने लंबा, लंबे समय से 2002 से ही अगर पड़ाव मेरा रहा है तो इतने दिनों तक मैं जो देखा हूँ, मैंने लोगों के लिए काम किया है।
जी।
तो मैंने लोगों के लिए काम किया है तो मुझे ये लगता है, मेरा कहना यही है कि मैं आपके लिए यदि आज काम कर रहा हूँ तो कल मेरे लिए आप काम करोगे। और मुझे नहीं लगता कि यहाँ अगर हमें, अगर आला कमान ऊपर वाले लोग जितने हमारे सीनियर लीडर्स हैं अगर मुझ पर भरोसा जताते हैं तो मैं यही जान रहा हूँ कि यहाँ लोगों का जन सैलाब टूट पड़ेगा, हम पर इतना विश्वास है और मैं लोगों को विश्वास दिलाना चाहूँगा कि मैं एक अच्छा प्रत्याशी रहूँगा और जीत करके सामने आऊँगा।
एक चीज़ हमने बहुत खास देखा है और इस पर सोच ही रहा था सवाल करना चाहिए बोल के, आपके जितने बड़े-बड़े नेता हैं उनके पीछे में युवाओं की उतनी भीड़ नहीं चलती जितनी भीड़ आपके पीछे चलती है। मोहनी क्या मोहनी खिला कर रखी है?
ये मोहिनी नहीं कहना चाहिए, मैं
नहीं किसी और में नहीं देख, विधायक के में हम उतना युवा नहीं देखते जितना आपके में देखते हैं।
ये
आप किसी भी कोई मंत्री भी आते हैं तो युवा वर्ग का जो ये जमावड़ा रहता है उसका प्रतिनिधित्व आप करते रहते हैं।
देखिए, मैं आपको जैसे ही बताया एन एस यू आई से मेरा संघर्ष चालू हुआ था और आज देखेंगे कई पदों में रहते हुए मैं ब्लॉक कांग्रेस कमेटी का अध्यक्ष रहा हूँ और अब जिला कांग्रेस कमेटी अनुसूचित जाति, दोनों ही ब्लॉक कांग्रेस कमेटी अनुसूचित जाति और जिला कांग्रेस कमेटी अनुसूचित जाति के अध्यक्ष रहते हुए आज मैं युवा कांग्रेस में फिर से चुनाव लड़ करके महासचिव के पद पर हूँ।
जी।
तो मेरा यही शुरू से मानना रहा है कि मैं युवाओं से जुड़ के रहूँ।
जी।
हमारे युवा के साथ साथ हमारे जितने भी कहना चाहिए बुजुर्ग लोग हैं, जो वरिष्ठ लोग हैं, उनसे मार्गदर्शन लेते हुए मैं युवा के साथ, उनके साथ मिल के काम करूं। ये मुझे लगता है कि युवा के साथ हम, हमारा कनेक्टिविटी इसीलिए है कि मैं युवा कांग्रेस में हूं और युवाओं के साथ जो आप बोले कि भाई आप कौन सा मोहनी, मोहनी नहीं, ये कहना चाहिए मुकेश जी कि ये मोहनी नहीं है। मैं लोगों को, मैं अपने नज़रिए से प्यार की भाषा से देखता हूँ। जैसे हमारे राहुल गांधी जी कहते हैं कि यह मोहब्बत की दुकान खोलनी है, तो मैं उनको भी आदर्श मान करके चलता हूँ कि हमें भी लोगों के साथ प्रेम भाव से चलना चाहिए और लोगों के दुख तकलीफों को समझना चाहिए। और मैं उन, मेरे को लगता है कि हमारे युवा जो हम मेरे से जुड़ते हैं तो मैं उनकी परेशानियों को शायद समझ सकता हूँ, इसलिए शायद मुझसे जुड़ते हैं।
हमने देखा है कि जैसे डॉक्टर रमन सिंह का जो पूर्व कार्यकाल रहा है उनका विकास शहर की ओर ज़्यादा रहता था। अभी वर्तमान जो मुख्यमंत्री हैं भूपेश बघेल जी, वो गांव को फोकस कर रहे हैं कि गांव की आर्थिक स्थिति सुधरे। ठीक है, योजना बना दिए गए हैं, लेकिन उनका जो क्रियान्वयन होना चाहिए, सारंगढ़ में बोल रहा हूँ मैं, बाकी जगह की बात नहीं कर रहा हूँ, उनका क्रियान्वयन जो होना चाहिए, आपको लगता है कि उन योजनाओं का क्रियान्वयन जो गांव के स्तर पे सही तरीके से हो रहा है? क्योंकि हमने अभी भी देखा है कई जगहों पे गौठानों का हाल देखा है।
सही देखिए, अब इस विषय पर आप बोल रहे हैं तो मैं तो मुझे नहीं लगता कि हमारे जो हमारे माननीय मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी हैं, उनका सोच बहुत दूर की सोच है। जो शुरुआत उन्होंने की है, जो पड़ाव लेकर के आए हैं कि यहाँ जिस गोठान की बात करें, नरवा गरवा घुरवा बारी, उनका जो सोच है वो दूरदर्शी सोच है। और इसको सिर्फ भारतीय जनता पार्टी के जो लोग हैं वो सिर्फ और सिर्फ इसको कहना चाहिए उनके जो आइडियोलॉजी है उस पर लिपापोती करने की कोशिश कर रहे हैं।
जी।
आप देखेंगे कि गोठान के माध्यम से आज समिति के महिला स्व सहायता समिति के लोग हैं वहाँ समृद्ध हो रहे हैं, स्वावलंबन बन रहे हैं और नरवा के माध्यम से सिंचाई हो रही है। और जो गोठान में है, गोठान के जो गायों की बात कर रहे हैं, वो हमारे भी एक कर्तव्य बनता है कि हम गायों को, गायों को हम संरक्षित करें, अपने पास रखें। और यहाँ जो सरकार है वहाँ गोठान में जैसे ज़मीनें ख़त्म हो रही थी, तो ज़मीनें ख़त्म हो रही थी, गाय जो है वो गाँव गायों के लिए पहले खरखोड़ी हुआ करते थे, हम लोग बोलते हैं गोठान हुआ करते थे, लेकिन अब ज़मीन की जो बहुलता नहीं थी उसको ज़मीन को, सरकारी ज़मीन को निकाल के गोठान बनाएगा और वहाँ गायों को संरक्षित करने के लिए, वहाँ उनके चारा पानी की व्यवस्था के लिए सरकार ने कदम उठाया है।
जी।
इस ओर हमें भी, हमें भी ध्यान देना पड़ेगा कि हम गांव स्तर पर उस ओर ध्यान दें, हमारी गौ माता की ओर ध्यान दें।
नहीं, मुख्यमंत्री का जो योजना है वो अच्छी योजना है कि ताकि ग्राम, ग्राम स्तर के आर्थिक स्थिति में सुधार हो, लेकिन वर्तमान में कई ऐसे गांव हैं जहां योजना लागू तो कर दी गई है लेकिन उनका क्रियान्वयन सही तरीके से नहीं हो रहा है, इसीलिए वो ढप पड़ गई है वो कार्य। चाहे वो आप गौठान को ले लीजिए, किसी और चीज़ को ले लीजिए, कई गांव ऐसे भी हैं आज भी सारंगढ़ में।
देखिए, आप इस पे भी अगर हम बात करें तो मुझे नहीं लगता कि जहां अगर वहां के लोग उस योजना पर ध्यान नहीं दे रहे होंगे, वैसे स्थितियां हो सकती हैं। मुझे तो आसपास दिखाई नहीं पड़ती उस प्रकार से योजना के। हमारी सरकार जो लेकर के आई है योजना, इसमें सभी लोगों का हिस्सेदारी है और लोग बढ़ रहे हैं यहाँ गोबर बेच करके, गौमूत्र बेच करके, वर्मी कंपोस्ट बना करके, बहुत तमाम प्रकार के उत्पादन आज महिला समिति के लोग कर रहे हैं। तो यहाँ आप देखेंगे उस गोठान में हमारी जो प्रतिनिधित्व कर रहे हैं वहाँ भूपेश बघेल जी इस योजना को लेकर के, तो ये ग्रामीण अंचल तक स्वावलंबन बनाने के लिए योजना है।
वर्तमान में कांग्रेस की राह कितनी आसान होगी विधानसभा क्षेत्र को जीत पाना?
देखिए, हर बार संघर्ष आती है, एक नया संघर्ष लेकर के आती है।
जी, इस बार इस बार कुछ ज़्यादा है।
इस बार ज़्यादा नहीं है क्योंकि संघर्ष तो रहेगा।
जी।
अब क्या है कि अब संघर्ष तो हमेशा रहती है, ऐसा नहीं है कि संघर्ष जीवन से हट जाएगा। लेकिन ये चीज़ बता दूं, अभी जो अभी इकहत्तर सीट है हम लोग को, ये बढ़ करके पचहत्तर पार जाने वाली है। इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये जितने भी ये जो सरकार हमारी है, सबसे पहली बात आपने जो कही कि रमन सिंह जी की सरकार ने पूरा कंस्ट्रक्शन की ओर ध्यान दिया था, शहरों को ओर ध्यान दिया था। हमारा सरकार जो है पूरा देश के साथ साथ पूरा विश्व है वो किसानों से चलता है।
न कि कंस्ट्रक्शन से चलता है, न कि ठेकेदारी से चलता है। अगर हमारे जीवन में किसान नहीं रहे तो हमारा पूरा विश्व ही नहीं चल पाएगा। तो यहाँ सबसे बड़ा चीज़ है किसानों को समृद्ध करने के, गांव को समृद्ध करने के लिए हमारी जो सरकार है, भूपेश बघेल जी की सरकार, वो आगे बढ़ रही है और हमारा छत्तीसगढ़ खुशहाल है।
निश्चय ही इस बार आप युवा वर्ग है, नए वोटर्स बहुत होंगे, खासकर युवा वर्ग के लिए। वर्तमान विधायक की छोड़िए, अगर मान लीजिए आपको टिकट मिल गया, युवा वर्ग के लिए क्या सोच रखते हैं? क्योंकि देखिए कांग्रेस के दो दो बार विधायक हमने देखे हैं, पद्मा घनश्याम मनहर का कार्यकाल देखा है, उत्तरी गणपत जांगड़े का कार्यकाल देखा है, लेकिन युवा वर्ग में वो खास फोकस नहीं कर पाए। तो आप तो एक बड़े युवा दल के नेता हैं, लीडर हैं, क्या सोच रखे हैं उनके लिए कि युवा वर्ग के लिए ये होना चाहिए?
देखिए, जब अपनी अभी हम लोग सोच, आपने कहा कि बहुत सारे दल बल हमारे साथ रहते हैं, युवा लोग रहते हैं, इसी का कारण रहा है कि उनको मेरा जो आइडियोलॉजी है कि मैं युवाओं के बारे में क्या सोचता हूँ, युवा मुझसे प्रभावित होते हैं, इसके लिए मैं धन्यवाद देना चाहूँगा युवाओं को। और साथ ही मैं युवाओं को ये विश्वास दिलाना चाहूँगा कि जब अपना समय आएगा, जब अगर आला कमान हम पर अगर विश्वास जताती है तो मैं आपके विश्वास पर खरा उतरूंगा। युवा के जितने परेशानियां हैं, है ना, उस पर मैं फोकस करके अपनी बातों को मैं विधानसभा की ओर लेकर के जाऊंगा।
अच्छा, आपकी धर्मपत्नी जो है जिला पंचायत सदस्य हैं, तो एक छोटा सा सवाल है इस पर, नारी सशक्तिकरण को लेकर, तो क्या आप उन्हें उनके कार्यों के प्रति स्वतंत्र छोड़ते हैं या फिर ऐसा होता है कि नहीं आप उसमें इंटरफेयर करते हैं, फलना सरपंच का काम नहीं होना चाहिए, उसका नहीं होना चाहिए, उनको स्वतंत्र कार्य करने देते हैं या नहीं?
नहीं, आप, आप, आप देखिएगा, जब से जिला पंचायत सदस्य जो बनी है तो वो स्वतंत्र रूप से, वो स्वतंत्र रूप से जाती है, अपना उनको जो काम समझ में आता है वो करती हैं।
जी। जी।
और नारी सशक्तिकरण की बात करें तो आप नारी सशक्तिकरण की बात करेंगे तो आप सारंगढ़ में देख सकते हैं कि हमारे विधायक भी एक महिला है और हमारे जो विधानसभा में हमारे कांग्रेस के लगभग, अ, सभी जिला पंचायत सदस्य महिला हैं और उसके बाद, अ, कहना चाहिए नगर पालिका में भी, अ, महिला है। तो सशक्तिकरण के अगर बात करेंगे तो इसको पार्टी की ओर लेकर के चलेंगे। हमारा पार्टी ही, कांग्रेस पार्टी ही आज महिलाओं को बढ़ाने का जो काम कर रही है। और अनिका भारद्वाज की बात करूं तो वो स्वतंत्र है, मैं कहीं भी उनको इंटरफेयर नहीं करता कि आपको यहाँ ये नहीं करना है, वहाँ ये नहीं करना है, क्योंकि हम लोग जीत करके आए हैं। और बता दूं आपको, अ, शर्मा जी कि मैं जिस क्षेत्र से, हम लोग जिस क्षेत्र से जीत करके आए हैं तो वो मेरा गांव नहीं पड़ता उस क्षेत्र में, क्योंकि मैं अपने परिवार का या खुद का एक वोट वहाँ नहीं डाल सका हूँ और वहाँ लगभग सात हज़ार वोटों से हम लोगों ने जीत हासिल की है। तो मैं अपने उस क्षेत्र के, हमारे क्षेत्र क्रमांक नौ के जितने भी जनता जनार्दन हैं उनका मैं चरण धो करके पीऊँ तो भी कम पड़ जाएगा।
अच्छा, चलिए वर्तमान विधायक की बात कर लेते हैं, उनके कार्यकाल को आप कैसा देखते हैं, कैसा मानते हैं?
हमारा वर्तमान विधायक अच्छे काम कर रही है, जिला निर्माण हुआ है, बावन हज़ार वोट से जीती है।
जिला का तो विरोध भी बहुत हुआ है।
नहीं देखिए, नई चीज़ें होती हैं तो विरोध होना स्वाभाविक है, क्योंकि कोई भी नई चीज़ शुरुआत करते हैं तो कहीं ना कहीं किसी को अच्छा लगता है, किसी को बुरा लगता है, ये अपनी अपनी सोच है। लेकिन जिला निर्माण होने से हम लोगों का यहाँ जो काम है वो सुचारू रूप से हो रहा है। और लोग बोलते हैं कि भाई जिला बन गया और एक साल, तो अभी तो अभी तीन तारीख को अभी हम लोगों ने कल ही वर्षगांठ मनाया है।
कल ही एक छोटा सा सवाल है, कल ही हमने वहाँ की जनताओं से सवाल लिया तो उनका कहना है कि वर्तमान विधायक प्रदेश सरकार के कार्य से वो बहुत खुश हैं, ठीक है, भूपेश सरकार के कार्य को मान रहे हैं, अच्छा कार्य कर रहे हैं, लेकिन वर्तमान विधायक की जगह कांग्रेस का ही कोई दूसरा लीडर खड़ा हो जाए तो कांग्रेस जीतेगी बोल रही है।
देखिए, इस सब्जेक्ट में अगर बात करें तो जो सारंगढ़ का इतिहास रहा है, वो इतिहास की बात करें तो यहाँ लगातार विधायकों का चेहरा चेंज हो जाता है। ये जो मेंटलिटी हमारे स्थानीय जो जनता जनार्दन हैं, तो उन्हें कहीं ना कहीं कुछ अगर अनुभव होता है कि यहाँ विधायक को चेंज किया जाए, तो मुझे नहीं लगता कि अच्छे जो विधायक काम कर रहे हैं उनको चेंज करना चाहिए। लेकिन अगर वो पब्लिकली अगर लोगों के मेंटलिटी में बसी हुई है तो इसका
नहीं, मेरे को मेरे को यहाँ ये लग रहा है कि ये जो सिस्टम है, ये जो बातें हैं, जाहिर सी बात है ऊपर तक पहुंची होंगी, इसीलिए सारंगढ़ में खासकर युवा उम्मीदवार को देखा जा रहा है, टॉप में आप चल रहे हैं।
देखिए, ये तो आपको धन्यवाद देना चाहूँगे, टॉप में चल रहे हैं बोल रहे हैं, तो आप ऊपर के हमारे जितने भी आला कमान के नेता लोग हैं उन लोग देख रहे हैं, सभी चीज़ों को बारीकी से देख रहे हैं और जो उनके फीडबैक में अच्छे बैठेंगे उनको हम जिता करके लाएंगे।
एक चीज़ हमने देखा है, कांग्रेस तो कांग्रेस ठीक है, भाजपा के साथ भी आपका टर्म्स कुछ अच्छा रहता है।
अब अगर सारंगढ़ की बात करें तो ये हमारा एक प्यारा सा शहर है, एक छोटा सा जगह है और यहाँ हम एक दूसरे को भली भांति से जानते हैं।
जी जी।
और मेरा मानना है कि लोगों के साथ, मतलब आपके साथ मेरा संबंध अच्छा रहे, अच्छा स्थापित हो, इससे ये पार्टी के अलावा, पार्टी चूँकि चुनाव के समय ही, यहाँ जो चुनाव के समय ही पंद्रह दिन के चुनाव रहते हैं, बीस दिन के चुनाव रहते हैं, उसके बाद हमको तो एक साथ रहना है, आपका भी काम करना है, लोगों का भी काम कर, करना है। तो मैं इसको अलग नज़रिए से नहीं देखता हूँ, मैं लोगों के साथ अपना संबंध अच्छा रखने की ओर देखता हूँ।
आप 2002 से कांग्रेस से जुड़े हैं, कार्य कर रहे हैं, आपने कई चुनावों में निपटाए हैं, कहीं जीत कहीं हार मिली है। तो ये जितने भी का जो सारंगढ़ क्षेत्र में आते हैं, चाहे कोसीर की बात कर लें, जसपुर, उलखर, बरमकेला, डोंगरी पाली, जो भी क्षेत्र आते हैं, सबसे कड़ी मेहनत आपको किस में करनी पड़ी है?
क्योंकि इतना आसान, आसान नहीं होता वोट, वोट निकालना।
कड़ी मेहनत ना वोट निकालना आसान नहीं होता है, लेकिन अभी वर्तमान जो सरकार हमारी चल रही कांग्रेस की, भूपेश बघेल जी की सरकार, यहाँ वोटरों को निकालना इस बार नहीं पड़ेगा, इसलिए कि वोटर स्वयं अभी जान रहे हैं कि उनको सरकार की जो जितनी योजनाएं चल रही हैं वो डायरेक्ट मतलब कि सरकार और जनता के बीच में कोई तीसरा व्यक्ति नहीं है, जो जितने भी लाभ मिल रहे हैं वो डायरेक्ट लाभ लाभ मिल रहे हैं।
यही, यही बात हमने देखा है कि बहुत जगह बोल रहे हैं हमें प्रदेश सरकार की जो कार्य है वो काफ़ी पसंद आए हैं और सही में उत्थान भी हो रहा है उसे, जो जिस भी तरीके से कार्य गांव ग्रामीण स्तर में किए जा रहे हैं। लेकिन एक चीज़ और देखा गया है, भूपेश बघेल को पसंद कर रहे हैं, ये सारंगढ़ की बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन कांग्रेस के विधायक कोई पसंद नहीं कर रहे हैं। यही वजह है मेरे ख्याल से लगता है कि इस बार कुछ बड़ा बदलाव करने वाली है भूपेश सरकार उम्मीदवारी को लेकर।
अब देखिए देखिए शर्मा जी, ऐसा है कि अब स्थानीय स्तर पर, अब स्थानीय स्तर पर उनका क्या फीडबैक है, लोग क्या बोलते हैं, अपना अपना नज़रिया है, लेकिन सरकार हमारी अच्छी काम कर रही है, इस बात को तो आप स्वयं बोल रहे हैं और पूरा प्रदेश ही बोल रहा है, प्रदेश के साथ साथ पूरा भारत बोल रहा है कि आज हमारे जो योजना है उस योजना को केंद्र सरकार ने सराहा है और केंद्र सरकार ने अपने केंद्र के योजनाओं में उनको शामिल किया है।
जी। जी।
तो हमारे जो सरकार है, भूपेश बघेल की सरकार एक एक नया छत्तीसगढ़ गढ़ रही है, तो इसमें स्थानीय स्तर पर जो बातें होंगी उनको बहुत भली भांति से देख रहे हैं और उस पर वो विचार कर रहे हैं। वो
किसान आस लगाए बैठे हैं कि भूपेश सरकार इस बार कुछ धान में बढ़ा के देगी।
नहीं, आप तो सुने होंगे अभी अट्ठाईस सत्ताईस सौ तिरासी रुपया हो चुका है, है ना।
जी।
आने वाला समय में तीन हजार होने वाला है। भाई अभी भी इस अभी धान जो कटे अभी बुआई हुई है उसका तो अट्ठाईस सौ में खरीदी होने वाला है।
जी।
आप एक मान एक चीज आपको बता दूं कि पहले किसान आत्महत्या क्यों करते थे, अब किसान समृद्ध है छत्तीसगढ़ में। एक छोटा सा उदाहरण उदाहरण क्या सही है, अभी 20 क्विंटल सरकार खरीदने वाली है, इसको आप जान रहे हैं, 20 क्विंटल खरीदने वाली है और सत्ताईस सौ तिरासी मतलब अट्ठाईस सौ मान के चलते हैं समथिंग, तो अट्ठाईस गुणित बीस छप्पन हजार।
जी। जी।
तो हम जैसे भी हम किसानों के बीच घूमते हैं, किसानों से बातें करते हैं, तो किसान लोगों से ये पूछते हैं कि एक एकड़ में कितना खर्च आता है, तो लोग कहीं पंद्रह बताते हैं, कहीं सत्रह बताते हैं, कोई बीस बताते हैं, कोई उन्नीस, ऐसा। तो अगर आप एवरेज भी मान के चले बीस, तो छत्तीस हजार पर एकड़ में उनको फायदा हो रहा है। तो यहाँ किसान समृद्ध है और इस सरकार को छोड़कर कहीं जाने वाली नहीं है और कांग्रेस के पक्ष में वोट डालने वाली है।
हाँ, एक चीज देखा है हमने कि समिति तो बहुत बना दी गई है सारंगढ़ में क्षेत्र में, बहुत समितियां धान खरीदी कर रही हैं, लेकिन फर्जी ऋण पुस्तिका के जरिए फर्जी निकाल किसानों के नाम में ऋण चढ़ा दिया जा रहा है।
ये देखिए, अब इसको आप
ये, ये खासकर सारंगढ़ के जो समितियां हैं, कई समितियां, नाम लेना में लंबी लिस्ट है।
अगर नहीं, नहीं इसको अगर आप इसको आप लोग, आपका भी एक नज़र है, आप भी हमारे समाज के एक आईने हो और आप लोग इन बातों को अगर कहीं सत्यता है, इन बातों में कहीं सत्यता है तो आप भी उनको छानबीन करें, उनको कटघरे में खड़े, हमारी सरकार उन पर कार्रवाई करेगी।
और आदमी अपने हुए तब।
नहीं, यहाँ आदमी अपने हुए या पराये हुए तो पराया कोई नहीं है या अपना कोई नहीं, ऐसा नहीं है। कानून के नज़र में सब बराबर हैं। और मैं आपको बता दूं, विश्वास दिलाऊं कि हमारी सरकार है, भूपेश बघेल की सरकार, चाहे अपना हो या पराया हो, उस पर कार्रवाई और सख्त कार्रवाई होगी।
एक चीज हमने सारंगढ़ में खास करके देखा है, बदनाम है उस चीज को लेकर, चाहे कांग्रेस की सरकार रही हो या बसपा की रही हो या भाजपा की रही हो, सारंगढ़ से निकलते ही सड़क इतने खराब हो जाते हैं, उसका सुधार नहीं हो पाता।
हाँ
खाना पूर्ति के लिए खाली पैसे पास हो जाएंगे, 20 लाख 25 लाख लीपा पोती करो, या फिर कोई बड़े मंत्री आ रहे हैं तो सड़क को चमचमवा दो, हालत फिर वैसी की वैसी।
देखिए, आपने जो कहा उसमें सत्य भी है, है ना, और जो बातें हैं यहाँ जान रहे हैं कि जब से यहाँ सरकार, हमारी कांग्रेस की सरकार आई है, तो केंद्र में अभी मोदी जी की सरकार है। और जो रोडों की बात कर रहे हैं तो आप देखेंगे कि नेशनल हाईवे रोडें हैं सभी, और
नेश-, नहीं, हम नेशनल हाईवे की नहीं बात कर रहे हैं, जो सारंगढ़ से लगे सड़क है, जैसे रायगढ़ रोड ले लीजिए, सारंगढ़ से सटे 3 किलोमीटर के अंदर की सड़क पूरे खराब है।
वो भी नेशनल हाईवे। आप बिलासपुर रोड की बात करें, रायपुर रोड की बात करें या रायगढ़ रोड की बात करें, तो राज्य के अंशदान होता है, उस पर काम होती है।
राज्य का भी तो अंशदान होता है, तो भाई तो आप भी तो,
तो अंशदान जो होती है, आपको मैं बता रहा हूँ, अंशदान होती है।
आप भी तो कुछ कर सकते हैं।
अगर इस पर आप बात करेंगे तो हमारे स्थानीय विधायक उस पर काम कर रही हैं अब, और वो कहाँ तक काम कर रही हैं इसको आप देख रहे हैं। पिछले बार भी रिपेयरिंग हुआ था, हम सिर्फ रिपेयरिंग कर सकते हैं, और रिपेयरिंग कितने दिन तक आप जाने के, अगर एक बार सट या हाथ टूटा तो कैसा रहता है स्थिति।
लेकिन यहाँ आपके गुरु काम पास करा के ले आए उस रोड के लिए, गौरव पथ बन रहा है उस रोड में।
हाँ, ये तो हमारे सर, आप देखिए सरकार यहाँ कहना चाहिए कि जिला निर्माण हुआ है, अब विकास की गति धीरे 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 बढ़ेगी।
जी।
तो आप गुरु की बात कर रहे हैं तो यहाँ सभी का अपना अपना महत्व है, और जिनको सारंगढ़ प्यारा है वो यहाँ काम लेकर के आते हैं, और जो गौरव पथ बन रही है वो आपके लिए भी और हमारे लिए बहुत अच्छी बात है।
तो चलिए अच्छी बात है, जनता के लिए बन रही है, लेकिन यहाँ पर देखने को मिला है भाजपा हो चाहे कांग्रेस हो, विधायक अलग काम पा, पास कराती हैं तो कोई और अलग काम पा, पास करा के लाता है।
ये तो अच्छी बात है ना, ये तो स्वतंत्रता है ना कि भाई यहाँ से अगर कांग्रेस कांग्रेस के कोई कोई प्रतिनिधि हैं जो कांग्रेस,
नहीं ठीक है, काम, काम पर काम पास करा के लाती है, अच्छी बात है, हम भी मान रहे हैं, काम कागज में आती है, लेकिन धरातल में जब उस काम को उतरने में जो समय लगता है ना, वो कुछ ज्यादा लग रहा है।
इसके लिए देखिए आप काम ज़्यादा लग रहा है ऐसा हमें लगता है ज़रूर, लेकिन जो आप जान रहे हैं इस, इस बात को मैं लेकर जाऊं केंद्र की ओर, इसलिए केंद्र की ओर बार बार मैं बात कर रहा हूं कि जहां हमें अंशदान जो जीएसटी होते हैं, यहाँ से जो वहाँ से जो हमारा हिस्सा होता है आधा, वो हिस्सा रोक दी जाती है बार बार। इसको आप देखेंगे कि बार बार हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी, हमारे आदरणीय भूपेश बघेल जी बार बार केंद्र को चिट्ठी लिखते हैं कि हमारा जो अंशदान, हमारा हमारा जो पेमेंट है यहाँ का राशि हजारों करोड़ रुपए जो बकाया रहती है, उनको यहाँ नहीं दे पाती है। तो कहीं ना कहीं हमको आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ता है। ये कारण, सबसे बड़ा कारण है केंद्र। और आर्थिक तंगी इसलिए करना, ये केंद्र में मोदी सरकार जी है, इसको इसलिए चाह रहे हैं कि इन सभी को डिस्टर्ब किया जाए, इनको सही समय में फंड ना दिया जाए तो ये सही से क्रियान्वयन ना कर पाएंगे। ये सबसे बड़ा कारण है।
वर्तमान अभी जो चुनाव आ रहे हैं, आगामी एक दो महीने के अंदर के जो चुनाव हैं उसको लेकर थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। एक बात बताइए, टिकट आपको चाहिए या धर्मपत्नी को चाहिए?
देखिए, ये आला कमान के ऊपर निर्भर करता है कि आला कमान टिकट हमारी धर्मपत्नी को देती है कि मुझे देती है। ये तो आला कमान निर्णय करेगी और हम तो दोनों ने आवेदन किया ना, दोनों तरफ से जोड़ है।
लेकिन जोर तो दोनों तरफ से लगा रहे हैं
इसलिए कि आप जो बात करें तो अगर पत्नी की बात करें या मेरी बात करें तो दोनों ही हम लोग युवा लोग हैं। अब भाई सरकार जिस पर अगर अपना निर्णय लेती है हम उस पर सक्षम है, चाहे वो मेरी धर्म पत्नी रहेगी भी तो आप देख रहे होंगे जब से वो जिला पंचायत सदस्य बनी है तब से निरंतर लोगों के बीच में काम कर रही है, और चाहे मेरे धर्म पत्नी को मिले या मुझे मिले, ये काम निरंतर चलता रहेगा।
चलिए, टिकट किसी को मिले अब उस पर नहीं जाते हैं। आपके कांग्रेस की जो भी मैनिफेस्टो रहेगी छत्तीसगढ़ के लिए रहेगी, अलग से सारंगढ़ के लिए मान लीजिए आपको उम्मीदवार बना दिया गया है तो सारंगढ़ के लिए आप क्या मैनिफेस्टो रखेंगे? कुछ जैसे उत्तरी गणपत जांगड़े ने जिला गिफ्ट दे दिया, अस्पताल दे दिया, हालांकि अस्पताल तो धरातल पर उतरा ही नहीं है, क्या कुछ सोच के रखे हैं?
नहीं, धरातल पर अभी देखेंगे बजट दे दिया गया है, उसके लिए दे दिया गया है, वो निर्माण होगी।
बजट दे देखिए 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 ये ये दोनों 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 शासन में हुआ है।
अगर मेरी बात करें ना, मेरी बात करें,
देखिए केराबाई मनहर के शासन में भी यही हुआ है, सौ बिस्तर, उनका कार्यकाल खत्म, सौ बिस्तर से कांग्रेस आती है, पचास बिस्तर हो जाता है, जिला बनता है, फिर सौ बिस्तर होती है, तब तक चुनाव आ जाते हैं।
मैंने इन बातों का पहले ही शायद मैं जवाब दे दिया हूँ कि कहीं ना कहीं जो वित्तीय अड़चने आती हैं वो कारण रहा है। और अगर आप मेरी बात कर रहे हैं कि आपका क्या फोकस रहेगा, तो मैं ये बो, बोलना चाहूँगा जो आज के बच्चे हैं, आज के बच्चे और युवा वो आगे बढ़ें, उसके लिए यहाँ मेरा सबसे बड़ा चीज़ रहेगा शिक्षा के ऊपर जोर ज़्यादा रहेगा, शिक्षित बनेंगे और साथ में खेल की ओर मैं ज़्यादा ध्यान देने जा रहा हूँ।
जी। जी।
और खेलेंगे लोग तो आगे बढ़ेंगे, पढ़ेंगे लोग तो आगे बढ़ेंगे। शिक्षा और खेल की ओर मेरा ध्यान इसलिए, शिक्षा और खेल इसलिए ज़रूरी है क्योंकि मेरा मानना ये ये है कि यहाँ का विकास, चाहे कहीं का भी विकास, अगर हमारा विकास होता है, हमारे बच्चे का अगर पढ़ करके आगे बढ़ता है, वो सही विकास है।
जी।
ये पुल नाली ये तो हमारी सौंदर्यीकरण है, ये भी एक हिस्सा है, लेकिन सबसे बड़ा चीज़ मेरा फोकस है कि युवा हमारे आगे बढ़े यहाँ और यहाँ के बच्चे आगे बढ़े, चाहे खेल के क्षेत्र में हो चाहे शिक्षा के क्षेत्र में हो।
जी। लेकिन वही स्थानीय जो खिला, खिलाड़ी हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं, चाहे पुलिस में जाने की प्रैक्टिस कर रहे हैं, उस मैदान में आप जाकर देखिए स्थिति को, घास कम शराब की बोतल टूटी टूटी ज्यादा मिलती है।
तो मैं मैं आप आपका प्रश्न आपका प्रश्न का उत्तर शायद मैं दे चुका हूँ। यही फोकस ये है कि यहाँ सारंगढ़ में जो ग्राउंड है, खेल भाटा जिसे बोलते हैं हम लोग, हर वर्षों से देखते आ रहे हैं हम, हमारे कितने लोग वहाँ खेल करके आगे बढ़े होंगे, उसको विकसित करने का काम हमारा ये रहेगा।
जी। जी।
और साथ ही आपको बता दूं, आपको जानकारी शायद ना हो कि हम लोग जिला पंचायत में हमारी मेरी धर्मपत्नी अनिका भारद्वाज ने प्रत्येक ग्राम पंचायत में, पूरे रायगढ़ जिला में प्रत्येक ग्राम पंचायत में एक खेल मैदान के लिए उन्होंने अनुमोदन कराया था, जो पास हुआ है।
जी। जी।
लेकिन वो स्थानीय स्तर पर, ग्राम स्तर पर वहाँ के लोग एक एकड़ कम से कम ज़मीन निकाले, उससे ज़्यादा ज़मीन निकाले, इसका निवेदन हमने किया है और उस पर काम हम लोग करने के लिए बाध्य हैं।
जी।
लेकिन अब स्थानीय स्तर पर हमें अगर उस पर वो चुनौतियाँ हैं, उस पर हमें और काम करने बाकी हैं, तो मैं आपको ये जो खेल मैदान, बड़ा खेल मैदान है, उस पर भी मैं आपको बताना चाहूँगा कि मेरा काम ही है कि इस खेल मैदान को एक स्टेडियम का रूप दिया जाए।
सरकार अब किसी के भी रहे, लेकिन एक डर हमेशा रहता है कि सारंगढ़ में चेहरा रिपीट नहीं होता, इसीलिए कोशिश की जा रही है कि कांग्रेस में युवा नेता को उतारा जाए। क्या ये डर सही है या फिर इस बार कांग्रेस कुछ नया करके इस जो अपभ्रंश बना हुआ है इसे तोड़ने वाली है?
देखिए, इतिहास जो बोल रहा है उसके बदलने की संभावनाएं हैं, या तो इतिहास बनेगा या तो इतिहास दोहराएगा। इस पर अब ऊपर वाले जितने भी हमारे आला कमान है क्या विचार कर रही है।
नहीं तो ऊपर ऊपर के आला कमान तो यही कह रहे हैं ना कि चेहरा बदला जाए तो इतिहास बदला जा सकता है।
अब मैं तो यही बोल रहा हूँ कि हमारे स्थानीय स्तर पर जो काम हुए हैं बहुत अच्छे से काम हुए हैं।
नहीं, ये क्या जो जो डर है, क्या ये वाकई में कांग्रेस कांग्रेस में बना हुआ है?
कहीं ना कहीं कहीं न
ये कांग्रेस का ही बात नहीं, बीजेपी में भी बना है ये डर।
कांग्रेस नहीं,
हमने चर्चा की है कि वो नया चेहरा ही दिया जाए, ऐसा चल रहा है।
देख देखिए, नया नया चेहरा की बात ये जनताओं के बीच की बात है और सरकार जो सर्वे करा रही है उस पर क्या छन करके जा रहा है।
जी।
अगर हमारे स्थानीय विधायक ने अच्छा काम की है, भाई जिला का निर्माण उनके रहते हुआ है और साथ ही बहुत सारे कार्यों को उन्होंने किया है, तो हम तो यहाँ कांग्रेस जीत रही है ये कहेंगे, चाहे चेहरा चेंज करे या ना करे।
जी, चलिए एक छोटा सा और सवाल ले लेते हैं आपसे। अभी मान लीजिए चुनाव करा दी जाती है, चुनाव होंगे ही, दो महीने में चुनाव हैं। एजे मान लीजिए टिकट आपको ना मिलकर किसी और को मिल गया, तब उस समय क्या रहेगी आपकी स्थिति? क्योंकि अभी आप तो टॉप में चल रहे हैं। दो हज़ार दो हज़ार अट्ठारह में भी ऐसा हुआ था, लेकिन टिकट किसी और को मिला था। हालांकि उत्तरी गणपत जांगड़े बावन हज़ार वोटों से अच्छी लीड करके एक बड़ा चेहरा के रूप में उभरी थी।
हाँ, ये चीज़ मैं आपको बताऊं कि आप मैं आपके सवाल में ही जवाब है कि 2018 में मैंने भी टिकट के लिए दावेदारी की थी। पुरजोर हम लोगों ने अपने तन मन धन से काम किया पार्टी के प्रति और उनको जिता करके लाया। और वही प्रश्न का उत्तर यही है कि आज लोगों से आप पूछेंगे भी तो बिनोद भारद्वाज यही उत्तर देगा और लोग भी यही उत्तर देंगे। मुझे विश्वास है कि मैं अपने पार्टी के प्रति निष्ठावान रहूँगा और पार्टी के लिए काम करूँगा मैं।
जी, आपने समय निकालकर हमसे बहुत सारी बातें की, हमने कुछ नई बातें भी जानी। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही आशा है कि सारंगढ़ का विकास हो और सारंगढ़ विकास के पथ पर लगातार बढ़ते जाए।
धन्यवाद।
चलिए, इसके बाद किसी और नए चेहरों से आपको मुलाकात कराएंगे, तब तक आप देखते रहिए SEN24। नमस्कार।